दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Realme की तरफ से मिलने वाले तीन स्मार्टफोन के बारे में, जो दोस्तों आपको दस हज़ार के अंदर देखने को मिलता है। और दोस्तों अगर आप दस हज़ार के अंदर फ़ोन लेते हैं तो आपको सभी फ़ोन में दोस्तों सब कुछ मिलता नहीं है। किसी में आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस, तो किसी में आपको अच्छा खासा बैटरी, तो किसी में आपको अच्छा खासा कैमरा देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों कौन कौन सा फ़ोन हमें क्या क्या देता है दस हज़ार के अंदर वो देखते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप अभी तक हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला फोन है दोस्तों हम लोग का Realme Narzo twenty A, जो कि दोस्तों आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला display, I P S L C D panel के साथ सिक्सटी एच का रिफ्रेश रेट और गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन आपको देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों रैम और रोम के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल देखने को मिलेगा। प्रोसेसर आपको Qualcomm Snapdragon six sixty five देखने को मिलता है, तो गेमिंग वगैरह आप अच्छा खासा कर पाएंगे। ट्रिपल कैमरा सेटअप रियर में देखने को मिलता है, जिसमें बारह मेगापिक्सल का मेन कैमरा का साथ ही टू मेगापिक्सल का डेप्थ, टू मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर कैमरा रहने वाला है। सेल्फी के लिए आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देता है और अच्छा खासा कैमरा आउटपुट आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही बात करते हैं इस फोन के बैटरी के बारे में, इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी सी बैटरी देखने को मिल जाती है। एंड्रॉइड टेन देखने को मिलता है, Realme you आई आपको देखने को मिल जाएगा, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस अच्छा खासा आपको दे देगा। साथ ही रियर में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिल जाता है, three point five M M headphone jack आपको देखने को मिलता है इस फोन में। तो अच्छा खासा फ़ोन ये है दोस्तों, अगर आप इसके साथ जाना चाहें तो चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल का आपको नौ हज़ार रुपया पड़ने वाला है, तो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट फोन के बारे में। Realme C twenty one Y, जो दोस्तों आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले देता है, I P S L C D panel देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों इसमें आपको मिलता है सिक्सटी एच का रिफ्रेश रेट और वाटर ड्रॉप देखने को मिलता है डिस्प्ले में, तो डिस्प्ले आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है दोस्तों। परफॉर्मेंस के लिए यूनिसॉक टी छः सौ दस देखने को मिलता है चिपसेट में, तो ठीक ठाक गेमिंग वगैरह आप इस फोन में कर लेंगे। साथ दोस्तों रैम और रोम के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको L P D D R four S का रैम देखने को मिलता है, चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल आपको देखने को मिलता है। कैमरा के बारे में बात करते हैं, इसमें आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप रियर में देखने को मिल जाता है, जिसमें दोस्तों आपको तेरह मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा, साथ ही दो मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का सपोर्ट देखने को मिलता है और सेल्फी के लिए आपको पाँच मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। थर्टी एफ पी एस पर full H D video recording करके आपको दे देगा। साथ ही पाँच हज़ार एम एच की बड़ी सी बैटरी देखने को मिलती है दोस्तों इस फोन में, तो बैटरी भी आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे देगा। साथ ही एंड्रॉइड इलेवन देखने को मिलता है और Realme you आई आपको सॉफ्टवेयर में देखने को मिलता है, तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा इस फोन में। साथ ही आपको रियर में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। और इस फोन के प्राइस के बारे में बात करते हैं तो अगर आप चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल लेते हैं तो नाइन ट्रिपल नाइन में आपको देखने को मिलता है, यानी कि दस हज़ार में आपको ये फ़ोन देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट फोन के बारे में, Realme Narzo thirty A, जो कि दोस्तों आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला I P S L C D panel देता है डिस्प्ले में और सिक्सटी एच का रिफ्रेश रेट और आपको वाटर ड्रॉप नॉइज देखने को मिलता है डिस्प्ले में। साथ ही परफॉर्मेंस इस फोन में आपको अच्छा खासा देखने को मिलने वाला है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसमें आपको MediaTek Helio G eighty five मिलता है, तो गेमिंग वगैरह आप इस फोन में आसानी से कर पाएंगे। ऑक्टा कोर सी पी यू होगा और G P U R Mali G fifty two M C two देखने को मिलता है, तो गेमिंग वगैरह आप अच्छा खासा कर पाएंगे।
कैमरा आपको इसमें डुअल कैमरा मिलता है, तेरह मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा, साथ ही टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर कैमरा रहने वाला है। सेल्फी आपको आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देता है और थर्टी एफ पी एस पर full H D video recording करके देता है रियर और फ्रंट दोनों में। साथ दोस्तों इसमें बैटरी अच्छा खासा आपको देखने को मिलता है, छः हज़ार एम एच की बड़ी सी बैटरी मिलती है और अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है और यू एस बी टाइप सी आपको इस फोन में देखने को मिल जाता है दोस्तों। साथ ही इसमें आपको एंड्रॉयड टेन देखने को मिलता है और रियलमी you आई आपको देखने को मिल जाएगा। रैम और रोम के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल देखने को मिलता है और इस फोन का प्राइस दोस्तों आपको दस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये पड़ने वाला है। तो इस फ़ोन में दोस्तों आप गेमिंग, डिस्प्ले और कैमरा भी अच्छा खासा देखने को मिलता है। तो आप तीनों फ़ोन में से अगर एक फ़ोन लेना चाहते हैं दस हज़ार के अंदर तो ये फ़ोन आप ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों इन तीनों फ़ोन में से आपको ज़्यादा बेटर फ़ोन कौन सा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो में कोई भी कमी रही हो तो आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप हमारे चैनल के दूसरे वीडियोज़ को देख सकते हैं।